तो आज की शुरुआत आपसे ही सवालों के साथ कुल जमा चार से पांस सवाल हैं जो आपको सोचने चाहिए क्या आज भी आप या कोई और सनिटरी पैट को अख़बारी पन्ने या काली पन्नी में लपेट करी दुकान से लाता है क्या आज भी महवारी जैसे मामले पर चौक हुआ महसूस करते हैं आप क्या शादी सेक्स का लाइसेंस है ऐसे विशयों पर सारवजनिक चर्चा का हिस्सा बन पाते हैं और एक और क्या आज भी देश के जाधतर स्कूलों में रिप्रड़क्टर सिस्टम से जुड़ा चैप्टर आते ही बैक बेंचर लड़के खीखी क करके हसने लग जाते हैं तो आज आपको हमें पूरा देखना और सुनना चाहिए हम ऐसे देश में जी रहे हैं जो गूगल के दुनिया में पॉर्ण सर्च करने के मामले में टॉप 10 है लेकिन सर्वजनिक दुनिया में भ्रमित संस्कारों का लबादा ओड़े रहता है आखि तो कि तेज रफ्तार नेट की दुनिया में बच्चे 14 साल में जवान हो रहे हैं बस फिर से ये बहस बाहर निकली जिससे बचते हैं हम सब इसके अलावा देश के सबसे बड़े नेटवर्क न्यूज एटीन के प्राइड ऑफ पीरियर्ट में ऐसे ऐसे तथ्य सामने आते है जो एक समाज के तौर पर आप को चिंता में डाल देंगे इसके अलावा ऐसा नहीं कि गवालियर हाई पहला है या इससे आगे अधालतों से नहीं आएगा मेगाले हाई को लिखा ने तो बकाया वीदैयो को लिखा के यह और याचिकाम खारिज कर रहे है लो बहुत बड़ा ज़रूरी बात है बच्चे के लिहाज से यही सबसे ज़रूरी बात है चलिए शुरू करते हैं सहमती से सेक्स के लिए क्या उम्र की सीमा हो गौलियर हाई कोट के सामने मामला आया एक कोचिंग संचालक पर आरूप लगा है रेप का पिड़ता के परिजनों ने पौक्सों का मामला लगवाया अदालत में मामला पहुचने के बाद जब सबूत पेश करने की बारी आई तो जो संचालक है उसने कई सबूत ऐसे दिये जिसमें लगता आई कि आपसी सहमती का मामला है अदालत पेंच में फस गई गौलियर हाई कोट ने केंद्र सरकार से सहमती से संबंद बनानी क्यों रक्ठारा से घटा कर सोला करने का अनरोध किया है इस पर कानून के जानकार क्या कहते हैं पहले वो सुन लीजिए कि अधरा 375 में फूर्विस में यह प्रावदान था कि 16 वर्ष से अधिक आयू की कोई मैला है और किसी से संबंद बनाती है सहमती से बनाती है तो कोई अपराद नहीं था किन्तु दोजा 13 में अमेंडमेंट करके यह आई बढ़ाकर 18 वर्ष कर दी गई थी मान्यू चनेले द्वारा यह बात कही गई है कि आज कल इंटरनेट के जवाने में 14 साल के बच्चे भी इतने जादा जानकारी रखते हैं इतने मेचर मेंट सारे कौमांसे ग्रूप से इतने मेचर हो रहे हैं उस संबंद में के द्वारा फिया खालिच की गई है फैक्ट यह थे कि ठाटेबुर्ट थाने में 17 साथ 2020 को एक फईयार पंदर वर्सी रड़की द्वारा लिखाई गई थी कि उसके कोचिंग पढ़ने जाती थी वहां टीचर के द्वारा उसको दूस पलाकर रिलेशन बनाए गए इसने एक अपने एक रिस्तदार रोड था उ उसकी उम्र देखते हुए लड़की की मांसे को प्रश्चिती को देखते हुए प्रकण के तत्यों को देखते हुए फाईयार और नीचे विचारान का किस चल रहा था उसको नेस्ट करने के आदेश दिये गए कोट का अभी हाली में एक बयान आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि 18 साल से जो उमर है वो घटा कि 16 साल कर देनी चाहिए तो मेरा मानना है कि ये डिसिजन बिलकुल सही रहेगा अगर होता है तो क्यूंकि 16 साल की उमर तक लड़की इतनी मिच्वड हो जाते हैं कि वो अपना सही और गलत समझ सकती है ऐसे में अगर लड़की और लड़के का सहमती के साथ फिजिकल रिलेशन्शिप रहा है या उनकी जैसी भी रिलेशन्शिप चल रही है और कुछ दिनों के बाद अगर उनका किसी भी वजह को लेकर उनकी दूरियां बन जाती है रिलेशन्शिप मे तो अगर लड़की F.I.R. दर्स करवा रही है लड़के के खिलाफ और लड़के को ही कोट के चक्कर काटने पड़ते हैं कोट की जो तारीके पड़ती हैं उसका सामना करना पड़ता है तो ऐसे में यह चीज मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत है कि अगर स्थेहमती के साथ रिलेसंसिप की उम्र है वो अठारा से गटा कर सोला कर देनी चाहिए बिल्कुल सही बात है क्योंकि अक्सर देखा जाता है जो लड़कीयां होती है काफी कम उम्र में 14 से 15 साल की उम्र में भी मैच्यूर हो जाती है और उसके बाद लगातार रिलेसंसिप में रहती है और द इस तरह के मामले सामने आते हैं तो यह जो हाई कोड ने कहा है उससे मैप कानून के जानकारों को आपने देख लिया लोगों की क्या रहा है वो आपने देख लिया और लगातार ग्राफिक्स भी हम आपको दिखा रहे हैं मैं जल्दी जल्दी ग्राफिक्स पड़ देता हू लेकिन ये ग्राफिक्स लगातार चलते रहेंगे स्पेंज आपान अर्जेंटीना 13 साल ब्राजील चीज जर्मनी इटली पूर्टगाल 14 साल फ्रांस डेनमार्क पोलेंड स्वीडन थाइलेंड 15 साल ब्रेटन कनाडा रूस इसराइल 16 साल जादा तर जो अमेरिकी राज्य है 16 साल क्योंकि वो USA है आरलेंड अस्टेलिया 17 साल तुर्की मिस्र और कुछ अमेरिकी राज्यों में 18 साल विरोधावास हर जगा है पर वो साफ है सहमती सेक्स बयान और बदलाओ ये लिखने की जरुद क्यों पड़ी बयान जानिये कैसे फरक आया वो जानिये गौलियर हाइकोट के दारान ये तत्याया जज बोले केंद्र सहमती से सेक्स की उम्र पर विचार करना चाहिए केंद्र को इससे पहले करनाटक हाईकोट ने इस तरह के मामले में विधी आयोक तक को पत्र लिख दिया अलग-अलग अदालतों की टिपनी है पॉक्सो ने सहमती से सेक्स का पेंज बढ़ा दिया है कई मामले अदालत में उल्जे है पॉक्सो को खारिज करना पड़ा है कानूनों में जबरदस्त विरोधा बास है सोला साल की किशोरी सेक्स के बारे में सोच समझ कर फैसला लेने में सक्चम है कौन कह रहा है मेगाले हाई कोट कह रहा है डी वाई चंद्रचूर सिंग उनके सामने मामला गया उन्होंने कहा कि बहुत समवेदी मुद्दा है गम भीरता से विचार करने की जरूरत है बहुत खास महमान हमारे साथ जुड़े हुए डॉक्टर रीनू यादव सोशल एक्टिविस्ट है सोशल मीडिया पर भी खासा एक्टिव रहती है समाज को सीधे भाप लेती हैं आप आप ग्लैमर से लेकर और सोशल चेंजिस तक को बहुत करीब से देख रही है इस वजह से सवाल मेरा ये सोलह या ठारह या छोड़ दिया जाए या कोई बीच का रास्ता डॉक्टर रीयादव जी मुझे लगता ही कोई पहली पार इस मुद्दबे बात नहीं हो रही है मुद्दा बहुत ही जादा सेंसितिव है इस बहुत कंपीरता से सोचने की जरूरत है क्योंकि अगर हम अधर कंडरी इसकी बात करें मुद्दा के इंडिया में हमारी कहीं न कहीं सोचने करण जरूर्ट से वो जादा ही रीपरूटेड इंडिया में इस पेजार ही बीचे इस्के पहले बीच आई टारा सो साथ कि अब बात करूं तो उसमें इनिशलीई दस साल की एज सब लड़कियों के लिए दस साल की एज फिर उसको अठारा से कैमरे बढ़ा के बाद कर दी गई तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं इसकी अगर मैं उस पेमी यूगल को देखो तो एक रिसार्च कहती है कि जब बच्छा इडॉल सेंस में होता है तो वह उसकी परस्नालिटी डिवलप्मेंट का सबसे बहुत अच्छा फेज होता है और उस वक्त मैं यह बोलू कि वह सबसे स्ट्राइकिंग या नैच्रल रोमैंटिक फिनामेना आना एक बहुत ही जादा नाच्रल फिनामेना है जो कि जिए जिस एक से हर बश्क्राइब करता है तो एक लड़की का पार्टन के साथ बहुत है ठीक आपने जो बात बोली मैं आपको इस वजह से यहां रुकना चाह रहा हूं भारत और दुनिया की बात आ क्यों रही है दर्शक बात जान ले एक टर्म होता है स्टेल्थिंग क्या आपने कभी सुना होगा दुनिया में सोशल मीडिया के बाद स्टेल्थिंग पर चर्चा चल रही है अपने पार्टनर को बताए बिना कॉंडोम निकाल लेने को कई देशों ने रेप करार दिया है हम कहां एक का उल्ज है हम पिंक में डायलोग सुन रहे हैं no means no मनुझी आपके पास में आना चाहा हूँ आप वकील है मामले सीधे आपके पास आते हैं इसे इस कानूनों में भी बड़ा विरोधा भास है कैसे आप इसे देखते हैं और कैसे इसे निपटना चाहिए गवालियर में जजस साहब ने जो कहा, उसे भी मैं चाहूंगा कि आप अपने आंसर में इंक्लूट करें, सर. पहले से मैं यह बताना चाहूँगा कि जसाम ने जो निर्ड़ने दिया है यह निर्ड़ने उन्होंने कुराने अनवगों के आधार पर भी दिया है लेकिन यह लौकी सिति भी आई थी हमारा जो कानून 1860 में IPC का बना था 1860 से लेकर 2013 तक 16 साल की उम्र के आधार पर ही सकती है इसी आधार पर यह निर्ड़न होते रहे 2013 में जब निर्वया कांड हुआ था उस समय सरकार इतने दिक दवाव में आई या उस एक केस की वैसे कई अन्य चीजें भी परवर्तित की गई उनमें से ही किया सितिवी थी आप देखिए मैं अनुबब की बात कही मेरे पा करना पड़ा उसमें भीषा पड़ती है क्योंकि इसकी मातापता की सहमति नहीं होती इंदी लड़की टी तो 16 साल की वेकती लड़की जो अपने घर से अपने पा önपता को बताए बिना जा रही है सैर्पसाधी कह रही है तक यार नहीं हो रहे और अपनी सहमती से घुमने च आशे उन साथ जा रही है ऐसी स्थी में भी केस को खतम नहीं किया जा रहा था उन्हां भी ट्राइल की जा रहे थे उसमें भी बेले नहीं मिल रही थी तो जज़साप का जो यह मामले में उनका कहना यह था एक लड़की जो 16 साल से अधिक्की है अठारा साल के बीच की है यद लूट सब्सक्राइब करें। और उससettes क्या होता है, किया होता है कि किसी राज्य का हाई-कोट किसी मामले में फैसलाइब, करनाटा का फैसला का मामला खारज किया गया वहां पर भी और एक मैडरास का मामला सामने आता है वहां पर भी पॉक्सों के मामले को हटाया गया तो कि हाई कौट सब्सक्राइब बशांच करा nice हएए तो क्या ऐसा लग रहा है कि सारी बॉडिस को कुम करते हारो ना जाले को लगता एक है इसलिए में जो डता है मैं इसम उले को फ्रेते टूप में जो सेंस width अब मेरा सवाल आप से ये डॉक्टर यादव कि इसका एक दूसरा पहलू भी है जिसमें हम किशोरियों को या बच्चों को एक तरफ हम फ्री करना चाहरें उन पर छोड़ना चाहरें इसका दूसरा पहलू human trafficking या girl trafficking या देहवयापार के मामले पुलिस के पास कोई मीटर तो है नहीं जितना काम करना चाहिए उतना वो कर नहीं पाती सुप्रीम कोट फटकार लगाती है तब तो पुलिस लापता बच्चीयों को धून कर लेकर आती है अब वो ततकाल पता करे कैसे कि इस लड़की की उ लखा हुआ है किसी दाग की तरह डॉक्टर याद हो जी जी मैंने पहले ही कहा कि यह बहुत एक समय दंशील मामला है यह से पे एक एक्ट या सेक्शुल कंसंट या एक दूसरे के साथ सेक्स करने का मामला नहीं है बलकि इससे कई कुरीटियां हो सकता है फिर से जन देने ले लेकिन अगर हम इसका वाइड एंगल देखें तो यह कुरीटियां तो चाहे रहे कोई एज फिक्स रहे या यह मारके की बात आपने कर दोक्र यादाओ मैं अभी सुन रहा था किसी को मैं बहुत शौट में चूकि मेरे पास कम बचा है और आप दोनों से मुझे रियक्शन चाहिए और बहुत शौट में डॉक्टर यादो पहले आप से क्यों ना हम बच्चों को यह पढ़ा दें नौबी के नौबी के बाद से कि यह होता है इस तरह के रिष्टे रखने से इस तरह का कानून है बच्चों को तो पता ही होता कि उन पर कानून लग गया धारा है पढ़ाई चाहिए आप से कोडी तरीके से सेम अब वकील साब आप से भी मेरा यह सवाल क्या सेक्स एजुकेशन पर सार्थक सब्जेक्ट्ट्र बहस इसका सॉलीशन हो सकती है सर बहुत शॉर्ट में प्लीज मेरा तो कहना यह है कि सोला साल से या किसी बारा साल की उमर से बताना तो चाहिए कि सेक्स एलेशन साधी के बाद ही करना चाहिए इस बात को हर किसी वक्ति को बताना चाहिए किसी लड़के से आपकी दोस्ती है या लड़के किसी लड़के से सेक्स एलेशन नहीं बनाने चा जो एक आकर्शन होता है विप्रीत सेक्स के प्रति उसकी वज़ए से इस समस्यां खड़ी हो रहे हैं तो इसमें हर किसी को जागरुक होने की जरू होता है उनकी मर्यादा है दोस्त के साथ कितनी होनी चाहिए बॉइफ्रेंट की गल के साथ गल की वार्फेंट इसमें हर व्यक संसकारों के पीछे यहां पर चुपा के रखा हुआ है जैसे चल रहा है ऐसे मामलों को अमने संसकारों के आड़ में चिपा कर रखा है जो दरसल किसी भी घर में ब्लास्ट कर सकते हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आप दोनों का आप दोनों हमाई साथ जुड़े अच्छी चर्चा हुई सार्थक चर्चा हुई अब जरा इस मसले को लेकर बोपाली क्या कह रहा है सुन लीजिए रॉंग है ना विस दिगाउस क्यूंकि या तो वह अपने करियर पर ध्यान देगा और या फिर अपने अपने जो मैरेड लाइफ है या फिर रिलेशन है उसके अंदर चाहिए यह उनको लगी रहे और अगर आपने 16 साल और कड़ दिया तो उनको तो पुरी छूट मिल जाएगी जो हाई कोट कहा दिया है कि सब्सक्राइब बनाने की जो उमर है वो 16 अंदर देनी चाहिए तो आप इससे सहमत है वासकर नहीं है तो क्यों बहुत बिलकु सहमत नहीं हो पहली बात तो है कि 16 साल के उमर में बच्चे में क्या यह maturity आ जाएगी पढ़ने की उमर में यह सब करने लग गए तो फिर मतलब अभी तो सिर्फ पढ़ाई करनी चाहिए 18-20 आजकल तो मेरा मुआन नहीं की तो 25-26 के पहले भी शादी नहीं करनी चाहिए क्योंकि नहीं हो पाता है और एजुकेशन के मामले में इतना धूर चला जा रहा है इंडिया कि मतलब सब अचीवमेंट्स के करने के जगे में कहां वो सब करोंगे आप लोग जनरली ये उमर में हमें करियर बनाना होता है पढ़ाई पे ध्यान देना होता है हमें क्या बनना है ये डिसाइड करना होता है और इस एज में हम अगर रिलेशन्शिप बिल्डप के बारे में सोचेंगे तो करियर पूरा हट जाएगा मतलब करियर के इसाब से हम कुछ नही वो घटकर 10 से 12 साल पहुँच गई है इसलिए खुलकर बात होनी चाहिए संसकारों का लबादा ओड़कर नहीं नमस्कार